आज में इसकी इस क्लास में हम पढ़ेंगे ओडिनल नमबर्स ठीक है ओडिनल नमबर्स क्या होते हैं ओडिनल नमबर्स आर्ड़ नमबर्स देट तेल अस अबाउट दे ओडर और और पोजिशन जो जिसके हम ओडर और पोजिशन बताते हैं जैसे फॉर्स सेकेंड थर्ड फॉर्ड यह क्या खेलाती है उनकी पोजिशन खेलाती है ठीक है नमबर्स की जैसे उधारन के लिए आपको बताती हूँ जैसे लेट्स हैव लूप एड़ पीचर केरफुली देखें यहां पे वह सारे पीचर में आपको एनिमस दीख रहे हैं जिसमें फॉर्स कहां लिखा है लोयन फॉर्स्ट पोजिशन पे है यहां लिखा है फॉर्स्ट वन के साथ स्ट भी लगा है तो क्या अब पढ़ेंगे इसको फॉर्स्ट तो इसका पोजिशन क्या होगा फिर्स्ट जैसे आप इस क्लास में फॉर्स सेकेंड, थर्स रद है ओर वो पोजिशन क्या है और थाइज ठीक है second 2 लिखा हुआ है उसके साथ के लिखा NB second क्या पढ़ेंगे second third पर क्या है beer भालू तो third की position क्या है 3RB third ठीक है fourth third की बाद क्या है fourth rabbit fourth position पर है अब इस बाद fifth position पर क्या है fox three six position पर है hero ठीक है six के बाद क्या आता है seven seven पर क्या है caterpillar eight position पर क्या है red चुहां eight तक बाद nine position पर क्या है nine position पर है tortoise ठीक है tenth position पर है आंट आने चीटी यह किसी race में दोड रहे है और fourth second position मतलब जो आगे है वो first उसके बाद second, third, fourth, seven, eight, nine, ten ठीक है अब हम आगे next next page पर know the position of each animal ठीक है अपने इधर पहले पेच पे देखा था कि animals में lower lower क्यों सी position पर था? first position पर ठीक है first position तो first को अपन नंबर्स में कैसे लिखेंगे? eight, I, R, S, T, first आप को यह sparing learn करनी है ठीक है? अब tiger क्यों सी position पर था? second, second position पर ठीक है? my position is two, I am second ठीक है? मतलब भी second position पर रहा है second की spelling पर आपको learn करनी है? S, E, C, O, and D, second third पर कौन था? beer my position is three, याने I am third third position पर था यह ठीक है? rabbit, rabbit कितनी position पर था? my position is four, याने I am fourth, ठीक है? फिर आता है, my position is five, ठीक है? I am fifth position, my position is six, I am sixth, मतलब में sixth नंबर पर था? my position is seven, I am seventh, मतलब में seventh पर था? my position is eight, I am eighth, my position is nine, यह बोल रहे है, my position is nine, I am ninth, my position is ten, याने I am tenth, मतलब में tenth पर था? ठीक है, इनकी spelling, learn करनी, आपको six की spelling पर आती है, eight की पर आती है, seven की पर आती है, ten की पर आती है, nine, इसके आगे आपको क्या लगाना है? प, यह लगाना है, ठीक है, और first, second और third की spelling, learn करनी है, ठीक है? अब हम आते हैं, next page पर, write the missing ordinal number, यहां पर जो missing ordinal number आपको लिखना है, first, first की पर आता है, second, की पर आपको लिखना है, यहां लिखा है thirnd, thirnd की पर आती हाएगा fourth, आपको लिखना है, 5th, 5th की बारत की आगा 6th आपको लिखना है 7th लिखा है, 8th आपको लिखना है, 9th लिखना है, 5th, 10th लिखना है, ठीक है Next question है, write the number of the bees Start Write the number of the bees according to their position One has been done for you This means, the bees on the back of the bees what you do, are you to write in the ordinal numbers What you do, are you to write numbers? 1st, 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 2nd, 2nd, 1st, 2nd, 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 3rd, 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 3rd फर्ट की spelling लिखना है फॉर्थ पोजिशन पे फॉर्थ की spelling लिखना है इसी प्रकार आपको पोजिशन लिखने जारे नमबर्स भी लिखना है ठीक है अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज पर जोइन दोट्स फॉम 1 तो 10 एंड कम्प्रीट दे पिक्चर डॉर्ट फॉर्गेट टू कलर इट इसमें आपको नमबर्स दे रहा है उनको 1 से 10 तक जोइन करना है और इसमें कलर भी करना है ठीक है थैंक यू